हेलो स्टुनेंट कक्षा 11 अर्थशास्त्र में इससे पहले जो वीडियो बनाई गई थी उसमें कक्षा 11 अर्थशास्त्र का परीचे मैंने आप लोगों को बताया था आज ये तूसरी वीडियो है जिसमें हम अर्थशास्त्र के नेक्स टॉपिक जिसमें आपडों का संकलन कै कैसे किया जाता है lesson two है हमारी book का इसके बारे में बढ़ेंगे अगर इससे पहले वाली video जिसमें शुरूँ वाली video का फुरीष yo burger में बडिया गया है शुरूआत करते हैं our शाष्त्र में सांधिक क्या है सांधिक किया है शांधिक कि किसी आंक्डो की गणना है, आंक्डो का विज्ञान है सांक्य की, किसी भी क्षेत्र है, भले वो जनसंक्या का क्षेत्र है, आर्थिक है, सामाजिक है, भोगोलिक है, उसमें जितनी भी संक्याओं की गणना हम करते हैं, और उन संक्याओं के पीछे अगर कोई समस्या है या उस सीदे सीदे चलते हैं सांखी की गणना का विक्यान है हमारे जो परिभाषा हैं उसमें भी दिया गया है सांखी की का अर्थ समंको या आकडो से है जो किसी विशिष्ट रक्षियत्र से संबंदित संख्यात्मक तथा उस से संबंदित समयस्या से हो जैसे कि पूरे रास्टर की जनगनना करना, पूरे रास्टर की रास्टे आयग्यात करना, यह तो बड़े स्तरका हो गया, अगर इसी को स्मॉल लेवल पर हम करें, हमारे कस्बे या नगर की जनगनना करना, किसी कक्षा में कितने छात्र हैं, कितने छात्र हैं, कितने छात्र की सायू वर्क के हैं, ये सब संख्याएं का गणना करना, इन संख्याओं का ज्यान करना, इन संख्याओं के बारे में पता करना, ये सब इस्टेटिक्स के अंतरकत आता है, आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे आंकडो का संकलन, collection of data क्या होता है, आंकडो का संकलन क्यों किया जा इनके प्रियोग हैं, किसी विशेष्ट उद्देश्चे के लिए जब संक्याओं को प्रियोग किया जाता है, संक्याओं को एकत्रित किया जाता है, इससे पहले आपको बता दें कि संक्याओं एक, दो, तीन, चारवांत गिंती में वो केवल संक्याओं हैं, लेकिन अगर उ एक, दो, तीन, यह संख्या लिखिये हैं तो यह मात्र संख्या कहलेंगे, लेकिन अगर इन संख्याओं के पीछे कोई उद्देश्य है, कोई अब्जेक्ट है, तो यह बन जाएंगे डाटा, आपको अगर कहा जाए, कक्षा में छात्र, तो यह 50 एक संख्याना रह करके एक डाटा, एक आंकडा या एक समंख बन जाएगा, देश की जन संख्या, तो जो भी रिजल्ट आएगा, वो एक संख्याना हो करके डाटा कहलाएगा अर्शास्त्र की भाषा में, जैसे किसी नकर में कितने फुरुष और कितने महिलाएं हैं, तो इस प्रश्ण का उत्तर, संख्याना रह करके, यह मात्र संख्याना रह करके डाटा, यानि आंकडे बन जाएगे, अब बात आती है, कि संख्याओं को collect कैसे किया जाता है, संख्याओं को एकत्रित कैसे किया जाता है, संख्याओं को collect करने का जो तरीका है, वो दो तरीके से संख्याओं को collect किया जा सकता है, जितनी भी सूचनाए हैं किसी समस्या के समधाने के लिए जो data collect किया जा सकता है, वो दो तरीके से collect किया जा सकता है, जिसे पहला तो होता है प्रात्मिक समंग और दूसरा हो को खुद से खोज करता है, खुद से इकठा करता है, एक एक टर्म को वो खुद कलेक्ट करता है, तो ऐसे डाटा प्रात्मिक समंग, प्रात्मिक आंकडे कहलाते हैं, इसकी परिभाशा है, वो आंकडे जिने अनुसंधान करता है, यानि कि रिसर्चर परसन जो भी रिसर्च कर रहा है किसी भी topic पर अपने उद्देशे के लिए उसका उद्देशे होगा कुछ ना कुछ की वो data को क्यों collect कर रहा है शुरुवात से ले करके और अंत तक स्वें में कत्रित करता है खुद personal उन data को collect करता है उन संख्याओं को collect करता है ऐसे आंगडों को प्रात्मिक समंग कहते हैं यानि कि उस उद्देशे के लिए इससे पहले किसी और ने इन आंगडों को collect नहीं किया अमुग वैक्ति ए शुरुवात में इन सारे data को personally collect कर रहा है अपने किसी विशिस्ट उद्देशे के लिए तो ऐसे आंगडों को हम प्रात्मिक समंग कहते हैं और जब इसके द्वारा collect किये गए आंगडे यानि कि किसी के भी द्वारा collect किये गए आंगडों को कोई और अन्यवैक्ति फिर दुबारा reuse करता है तो वो आंगडे दिर्जे कहलाते हैं secondary data कहलाते हैं अंतर आपकी समझी में आ गया हो गया जो आंगडे कोई भी अन्यवैशन करता अपने विशिश्ट उद्वेश्चे के लिए सुरुवाद से लेकर अंतर तक पहली बार collect करता है उनको प्रात्मिक समंग कहते हैं और जब ये data एक बार collect हो गए एक बार record हो गए तब इन आंकडों को कोई अन्यवैक्ति वहाँ से लेकर copy करने के बाद दुबारा तीबारा बाद में अपने यूज के लिए परियोग करता है तो उनको दिर्ट्यक समंग इस वैक्ति के लिए दिर्ट्यक समंग हो जाएंगे एक ही आंकडा एक ही डाटा एक वैक्ति के लिए परियोग समंग हो सकता है और किसी दूसरे वैक्ति के लिए दिर्ट्यक समंग हो सकता है जैसे देश की जन गंडना को जब सबसे पहले collect किया जाता है तो हमारे देश की जो central government है उसके लिए प्राथमिक समंग होंगे क्योंकि देश की राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा सबसे पहले जन गंडना की डाटा personally collect किया जाते है देश से क्या होता है पूरे देश की जन गंडना के बारे में पता करना अब इन समंगों को हम लोग या कोई भी अन्य वैक्टी उठा करके copy करके उससे कुछ result निकालता है तो ये जन गंडना अन्य वैक्टी के लिए दिर्थ्यक समंग कहलाते है अब प्राथमिक समंग या primary data वो कैसे collect कर सकते हैं इसने तरह का होता है उसको अब तमसते हैं ध्यान से प्राथमिक समंग और दिर्थ्यक समंग में जो अंतर होता है प्राथमिक समंग मोलिक होते हैं क्योंकि वो पहली बार collect किये गए हैं बिल्कुल original वो होते हैं उसमें किसी प्रकार की छेड़ छाड़ नहीं होती है लेकिन दिर्थ्यक समंग किसी अन्य सोर से लिए जाते हैं कोई अन्य वेक्ट उनको collect करता है collect करने के बाद उसके बाद हम उनको reuse करते हैं इसलिए हम लोगों के यह नहीं पता होता कि जो primary समंग किये गए थे collect book की साधार पर किये गए थे क्या उनका result निकला था हम उनको दिबार reuse कर रहे हैं इस बार second time पे तो यह अंतर होता है primary data में और secondary data में इसके अलावा object उदेश्य की दरश्टी से प्राथिमिक समंग जब collect किये गए थे उस समय collection करने वाले का क्या उदेश्य था और अब इन data को reuse किया जा रहा है तो इसका क्या उदेश्य है इसके अलावा प्राथिमिक समंग को collect करने के लिए बहुत सी सावधानियों की ज़रूरत है ऐसे दिर्टेक समंग को यूज करने में सावधानियों की ज़रूरत है प्राथिमिक समंग जो व्यक्ति collect कर रहा है वो चुकि अपने व्यक्ति का उदेश्य के लिए कर रहा है तो उसे बहुत ज़्यादा सावधानियों की ज़रूरत नहीं है वो जिस हिसाब से चाहिए अपने डाटा को collect करें, जिस हिसाब से अउन डाटा को use कर सकता है. लेकिन जब द्रित्यक समंग वो बन जाता है, कोई और उन data को use कर रहा है, तो साफधानी बढ़तने के आऊ सकता है. अब प्रशन उठता है कि प्रात्मिक समंगों को कैसे collect करने के क्या क्या विदिया है कैसे उनको collect किया जा सकता है देखिए प्रात्मिक समंगों को collect करने के सबसे पहला तरीका है परत्यक्स data collection याने परत्यक व्यक्ति से individual मिलने के बाद उन data को collect किया जा है परत्यक्स collection जो होता है परत्यक्त व्यक्तिकत अनुसंदान इसका मतलब यह है कि परत्यक इंडिवीजूल से अलग-अलग मिल करके उसके सम्बंदि डाटा को collect किया जाए जैसे हम लोगों को यह पता करना है कि किसी नगर में परती व्यक्ति आय कितनी है एक वक्ति की जो औसत आया है, उसको निकालने के लिए परते वक्ति आये, कितनी है ये पता करेंगे तो इस नेकर में अगर 100 वक्ति हैं, सबसे अलग अलग जाकरके, खुद मिला जाए और उनसे परसनुतर किया जाएं उनसे डाटा लिया जाएं तो ये परत्यक व्यक्ति का तनुसंदान रीदी कहलाती है कि परत्यक व्यक्ति से अलग अलग जाकर के हम डाटा कलेक्ट कर रहे हैं सूचनाएं इकठी कर रहे हैं उसके बाद दूसरा था एपर्ट्यक्स, एपर्ट्यक्स में क्या होता है कि पर्ट्यक वैक्ति से हम स्वयम नमिल करके इन ही में से कुछ लोगों से सम्मंदित ग्रूप की सुचना collect कर ली जाए, जैसे हम वैक्ति A के पास गए तो A से ही B की जानकारी और C की जानकारी, D की ज लाती है, एपर्ट्यक्स मौकिक अनुसंदान की किसी एक वैक्ति से दूसरी ग्रूप के बारे में जानकारी प्राप्त करना, डाटा collect करना, इसके बाद आता है सम्मादाताओं के द्वारा, सम्मादाता एक बड़े ग्रूप में, जैसे कोई एक नगर है, इस नगर में जो सम्मादाता होंगे, जो इस गुरूप में से लोगों की डाटा निकाल करके हम लोगों को उपलब्द करा देंगे, सम्मादाता द्वारा एक डाटा collection का तरीका हो सकता, ये बड़े स्तर पर इसकी सूचनाई हम लोग प्राप्त कर सकते हैं, इसके अलावा नेक्स्ट है, सू सम्मरी में questions लिखे होते हैं, जैसे हम लोगों को प्रतिवेक्ति आये के बारे में जानकरी लेनी है, उनके website के बारे में जानकरी लेनी है, उसमें लिखा होगा कि उनका नाम क्या है, उनकी आयू क्या है, कहां वो रहते हैं, क्या वो काम करते हैं, उनकी आये कितनी है, कहां के पास बचत है तो ये पर्संदाव वली एक बना करके लोगों में बाण्ट दी जाती है और ये कौन बाण। वाणते हैं सूचक मतलब डाराटा कलक्ट करने वाले वैक्ति रेस्टे सूचक उसके प्रति निधि लोगों के भीच आते हैं इन परसनावलियों को भरवाते हैं भरवाने के बाद उनको collect करते हैं और सब परसनावलियां वापिस ला करके दे देते हैं तो जो भी वेक्तिकत भी विजवाये जाती है जैसे व्यक्तिकत भी वीजवाई जा सकते हैं बाई पोस्ट डाक द्वारा भी वीजवाई जा सकती है बाई पोस्ट वीजवाई जेते हैं और बाई पोस्ट ये डाक द्वारे हम लोगों के पास वापिस आजाती है लेकिन परकनक कुछ वैक्ति न्यूक्त कर दे जाते हैं, दस वीस बचा सो आदमियों को न्यूक्त कर दे जाते हैं, वो जगे जगे जाते हैं, वहाँ से question paper भरबाते हैं, data collect करते हैं और वापिस ला करके जो प्रात्मिक समंग के इकटा करने वाला अनुसांधान करने वाला व प्रमचारी उसमें लगते हैं, और वो घर घर जाकर के एक अनुसूची या परसनावली बनाते हैं, जिसमें हमारा नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जाती, पता, वैलसाए, मोबाइल नमबर, इस तरह की बहुत सी सूचनाएं, परतिवेक्ति आये, इस तरह की बहुत सी पर भारत की जन गणना जब होती है, तो वो परगणों को द्वारा अनुसूची बना करके तयार की जाती है, यहां हमने देखा कि प्रात्मिक समंगों को कैसे कलक्ट किया जाता है, प्रामरी डाटा को कैसे कलक्ट किया जाता है, उन सूचनाओं को कैसे कठा किया जाता है, अब हम समझेंगे कि फ्राजविक समंखों को collect करने के बाद, दृत्यक समंख oficial यानि के secondary यूज़ करने वाले वैग्ति, उन डाटास को कैसे यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या उनके पास source होती हैं, देखते हैं, इसके बाद हम देखते हैं दृत्यक समंख, दिर्षयक समंग किया होते हैं। दिर्षयक समंग को से तातपर यह उन डाटा से हैं, जो प्रकाशन से पहले किसी और वैक्ती या किसी ओर संस्था द्वारा परियोग किये जा चुके हैं। अब उनके परियोग होने के बाद, उनके collection करने के बाद, कोई onion, यानि कि हम लोग secondary, दूसरी बार, तीसरी बार उनका परियोग कर रहे हैं, तो ये data हम लोगों के लिए secondary समखे, यानि कि दिर्ट्यक आंखडे कहलाएंगे, अब दिर्ट्यक आंखडे कहां से मिलते हैं, सबसे important, सबसे main होता है सरकारी प्रकाशन, सरकार समय समय पर बहुत से आंखडे collect करती है, जैसे कि जनगनना के आंखडे, परतिवेक्ति आय के आंखडे, कर्शी के आंखडे, और भोगोलिक आंखडे, क्षेतरपल के आंखडे, इस तरीके से बहुत से data सरकारी स्तर पर, मतल धाशित होने के बाद, अब उन आंगडों को हम लोग अगर अपने उदेश्यकी पूरती के लिए वी यूज करते हैं, तो हमारे लिए वो सेकंडरी डाटा होते हैं, सबसे बड़ा सोर्स डाटास को collect करने का data उसको प्राप्ट करने का सरकारी प्रकाशन है इसके लावा international संस्थाइं भी अंतराश्टे संस्थाइं भी अपने समय समय पर सम्मधी data प्रकाशित करते रहती हैं चाहे उन्हें वो झपवाएं या किसी website पर upload करते वहां से भी हम इन data उसको प्राप्ट कर सकते हैं बहुत से समीतियां के अंदर सरकार की राज्य सरकार की बनी होती हैं बहुत से आयोग बने होते हैं जो किसी खास उद्देश्चे के लिए किसी खास data को collect करते हैं collect करने के बाद उसको वो print करा देते हैं वहां से भी हमें संख्याय, आंकडा, data अपने उद्देश्चे के लिए प्राप्ट हो सकते हैं इसके रावा अर्द सरकारी संस्था हैं जैसे कि निकाय, नगर, निगम और पंचायत आदी अपने उद्देश्चे के लिए data को collect करती हैं जैसे किसी नगर में या किसी कस्वे में कितने घर हैं और कितने वेक्ति हैं पर capital income कितनी है और बिजली वगेरा के जो data's हैं कि कहां कहां की सक्षेतर में कितनी बिजली वे हो रही हैं निगम वो data's को collect करते हैं चफवाते हैं मों से भी हम संख्याओं को उन research का उद्यश्य उस समय उन लोगों के लिए परात्यमिक सम्झ होते हैLY लेकिन उसके बाद उन संख्याओं को हम लोग अगर reuse करते हैं हमारे लिए वो दिर्द्जक समंग होगी और उसका प्रियोग किया जा सकता है पत्र पत्रिकाएं अकबार न्यूजपेपर और मैगजीन समय समय पर अपने उद्देश्चे के लिए कुछ सर्वे कराती रहती है अनुसूची के तौरा परशन पत्रों के तौरा या उनके जो हैं उनके प्रतिनीती हैं वो भी जाकर के कुछ डाटा करते हैं और वो अपनी मैगजीन में या अपने अकबारे में उन चीजों को उन संख्याओं को छखवा देते हैं उनका भी प्रियूग कर सकते हैं इसके अलावा जो बाजार से रिलेटिटिट सूचनाए हैं बाजार क उन डाटा का यूज कर सकते हैं इसके अलावा यह तो प्रकाशित फ्रोत हो गई कुछ होते हैं अए प्रकाशित यह सभी संस्थाएं उन डाटा को जो कलेक्ट तो कर लिया लेकिन कहीं प्रिंट नहीं कराया किसी वेवसाइट पर नहीं अपलोड किया गया उनको भी गणना और निदर्शन बहुत इंपोटेंट चीज है इसको आप ध्यान से समझेगे जब कुछ भी टॉपिक से रिलेटेड किसी वी उद्देश्य की पूरती के लिए हम जो डाटा कलेक्ट करते हैं तो संपून अक्षेत्र बतब एवरीवन किसी चीज को नहीं छोड़ते प्रतिक वैक्ति से जब जानकारी प्राफ करते हैं तो उसको कहते हैं सेंसस मतलब हंड्रेड परसेंट पूरे सेंपल के हंड्रेड परसेंट को टच करना पूरे सेंपल के हंड्रेड परसेंट से जानकारी और सूचनाय प्राफ करना सेंसस मेथड या संगनना विधी कहलाता यह कहां परियोग होता है, जब किसी रास्टर की जनगनना हम करते हैं, तो सेंसस मेथट का परियोग किया जाता है, क्योंकि वहां किसी वैक्ति को नहीं छोड़ा जाता है, प्रते एक वैक्ति की जानकारी हम लोग क्लेक्ट करते हैं, जैसे किसी कक्षा में कितने बच्चे हैं और उनकी आयो वर्थ क्या, उनका बज़न क्या है, तो 100% को लिया जाता, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा उसमें. जैसे किसी नगर में, कितनी जन गरणा है, कितनी जन संक हैं, उसमें भी परतेख वैक्ति से, जानकारी प्रते व्यक्ति से data collect किया जाएगा लेकिन जब हम किसी पूरे के पूरे गुरूप का अध्यन ना करके उसमेंसे कुछ sample निकाल करके कुछ व्यक्तियों को निकाल करके या कुछ समगरी को निकाल करके अध्यन करते हैं तो उसको sampling method कहते हैं sampling method का अर्थ होता है संगणना के विपरीद इस परनालिक अंतरगत समस्टी में से कुछ इकाईयों को छाट कर समस्टी मतलब सम्पून सम्पून 100% में से कुछ unit को छाट करके कुछ हिस्से को छाट करके उन पर अध्यन किया जाता है जैसे ये 100% अक्षेत्र है इस 100% अक्षेत्र में से कुछ हिस्सा केबल 10% को उठा लिया और 10% में से पूरे के उपर निश्कर्स निकाल दे sampling को एक दरीके से और भी समझते है जैसे कहीं बहुत बड़ा केहों का धेर है तो उसके परते केहों के sampling ना करके पूरे गुरुप का अंदाजा लगा ले जाता है इसको sampling method या निदर्शन method कहते हैं sampling method या निदर्शन method इन दोनों का बड़ा विस्तरी topic है इससे next video में हम census और sampling को विस्तार से पढ़ेंगे आज की video में आपने देखा कि किस तरीके से हम data को collect करते हैं किस तरीके से आंकडो का संगलन क्या जाता है प्रात्यमिक समंग क्या कहते हैं दित्तक समंग क्या कहलाते हैं I hope कि प्रात्यमिक समंग और दित्तक समंग के बारे में आप विस्तार से समझगे होंगे इससे next topic में सेंप्लिंग मेंथर के बारे में पढ़ेंगे इससे फर्स्ट वीडियो जिसमें अर्शास्त के परिच्छे के बारे में आप लोगों को बता गया वो भी आप हमारी यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं थैंक्यू